हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Test IQ में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे production का टॉपिक casting. Casting बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 2017 से लेकर 2019 तक जो पेपर हुए थे उनमें जितने भी casting से रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल में समझेंगे और डायग्राम के साथ में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे मैं एक चीज़ और बता दूँ, 2017 से 2019 तक इसलिए डिस्कस करेंगे क्योंकि 2007 से लेके 2016 तक जितने भी पेपर हुए थे वो हम वीडियो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। काफ़ी पहले मैंने वीडियो बनाया था, यदि वो वीडियो आपने देख लिया तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, नहीं तो यहाँ पे ऊपर आई बटन होता है वहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से ज़रूर देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। पहला क्वेश्चन दिया गया है, for the production of quality part of the following casting method is normally employed. तो यहाँ पे आपको दिया गया है क्वालिटी पार्ट। क्वालिटी पार्ट का मतलब क्या है, यानी कि जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। तो क्वालिटी का यहाँ पे क्या मतलब है, क्वालिटी का मतलब है कि उसकी सरफेस फिनिश अच्छी होनी चाहिए, यानी कि हमारा जो प्रोडक्ट है उसकी सरफेस फिनिश अच्छी होनी चाहिए। और दूसरा प्रॉपर्टी है good dimensional accuracy, good dimensional dimensional ठीक है, एक्यूरेसी, ठीक है। गुड डायमेंशनल एक्यूरेसी का मतलब क्या है, यानी कि उसकी जो डायमेंशनल है वो एक्यूरेट होनी चाहिए और उसकी सरफेस फिनिश बेटर होनी चाहिए। तो यहाँ पे ऐसा कौन सा प्रोसेस है जिसमें ये प्रॉपर्टी मिलती है, centrifugal casting, continuous casting, green sand casting या फिर प्रेशर डाई casting. तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है वो डी करेक्ट हो जाएगा, प्रेशर डाई casting. तो प्रेशर डाई casting में सरफेस फिनिश बेटर और गुड डायमेंशनल एक्यूरेसी क्यों मिलती है, यदि आप इसका डायग्राम देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं, देखिए ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये प्रेशर डाई casting है। यहाँ पे एक जो इसका प्लेट होता है ये फिक्स्ड होता है, यानी कि इधर एक फिक्स कर दिया, यानी इतना जो ये पोर्शन है ये सारा फिक्स हो जाएगा। और ये होता है आपका मूवेबल, यानी कि पहले हम इसको बाहर मूव कर देंगे और यहाँ पे लिक्विड इसके अंदर फील कर देंगे, फिर हम इसको यहाँ से प्रेस करेंगे, प्रेस करेंगे तो ये इसके अंदर कंप्रेस हो जाएगा और जैसा इसका शेप है पैटर्न का वैसा हमारा ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे हाईली कंप्रेस्ड होता है इसलिए इसकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी होती है और साथ में इसकी सरफेस फिनिश अच्छी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, investment casting is also known as. तो इन्वेस्टमेंट casting जो है उसके अंदर हम पैटर्न कैसा यूज़ करते हैं, जो हमारा पैटर्न होता है वो वैक्स का होता है। तो वैक्स का पैटर्न यदि हम यूज़ करेंगे तो जैसे ही इसके अंदर हम मेटल को पोर करते हैं, यानी कि लिक्विड मेटल होता है, तो लिक्विड मेटल का टेम्परेचर हाई होता है, तो जैसे ही पोर करेंगे तो वैक्स जो है आपका ये लिक्विड में फॉर्म में बदल के और बाहर निकल जाएगा।
इसलिए हम इसको बोलते हैं लॉस्ट वैक्स प्रोसेस। यानी कि ये जो बी ऑप्शन दिया गया है लॉस्ट वैक्स casting, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि वैक्स जो है उसका पैटर्न है, इसलिए वो पैटर्न जो है लिक्विड में बदल के बाहर निकल जाएगा, इसलिए हम उसको लॉस्ट पैटर्न casting भी कह सकते हैं। यानी कि सी भी करेक्ट हो जाएगा। और इन्वेस्टमेंट casting जो है वो हाई टेम्परेचर पर होती है, इसलिए हम हॉट इन्वेस्टमेंट casting भी इसको बोल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है हॉट टीयर रेफर्स टू। तो हॉट टीयर क्या है? ये एक casting डिफेक्ट है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। हॉट टीयर कहता कैसा होता है? तो यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो छोटे छोटे क्रैक हैं इसको हम बोलते हैं हॉट टीयर। अब इसका रीज़न क्या है, मतलब ये क्रैक क्यों प्रोड्यूस होते हैं, ये काफ़ी रीज़न है इसके। जैसे यदि हमारे मेटल के अंदर इम्प्योरिटी है, इम्प्योरिटी इम्प्योरिटी किसी की हो सकती है, सैंड हो सकता है, वुड फ्लोर हो सकता है, उसकी वजह से हॉट हॉट टीयर प्रोड्यूस हो सकते हैं। दूसरा ये है कि यदि हमारा जो मेटल है उसका जो टेम्परेचर है वो यदि लो हो तो उसकी वजह से हॉट टीयर प्रोड्यूस हो सकता है। और तीसरा रीज़न है कि यदि प्रॉपर कूलिंग ना हो, यानी कि यूनिफॉर्म कूलिंग ना हो, तो उसकी वजह से हॉट टीयर प्रोड्यूस हो सकता है। ये जो मेन रीज़न होते हैं जिसकी वजह से ये casting डिफेक्ट प्रोड्यूस होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है foundry crucible is made up of. तो सबसे पहले आपको दिमाग में आना चाहिए कि ये फाउंड्री क्रूसिबल होता क्या है। जो फाउंड्री होती है जहाँ पे हम मेटल को पोर करते हैं, यानी कि एक कोई फाउंड्री होगी या फिर ऐसा कोई शेप होगा जिसके अंदर हम मेटल को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, यानी इसको हम टेम्परेचर हाई टेम्परेचर पे गर्म करेंगे तो यहाँ पे मेटल जो है वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब ये जो मटेरियल है जिसे हम बोलते हैं क्रूसिबल, इसका प्रॉपर्टी क्या होना चाहिए? सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि ये जो मेटल है ये लिक्विड फॉर्म में बदल गया, यानी कि इसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, तो इसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वो इससे भी काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए। तो हाई मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए, हाई मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है। और एक दूसरा प्रॉपर्टी होना चाहिए कि इसकी स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जो मेटल इसके अंदर लिक्विड फॉर्म में होगा तो यहाँ पे क्रैक प्रोड्यूस नहीं होना चाहिए, तो स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए और हाई मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है वो ए करेक्ट हो जाएगा। फाउंड्री क्रूसिबल जो है वो ग्रेफाइट के बनाए जाते हैं, क्योंकि ग्रेफाइट की प्रॉपर्टी होती है, और दूसरा क्ले का भी बनाया जाता है। तो यदि आपको क्ले और ग्रेफाइट दोनों में ऑप्शन हो तो आप कोई भी आंसर टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, a sprue hole is a casting defect, a hole made for riveting, a blind hole in jigs, a opening of mould for pouring molten metal. तो यहाँ पे आपको मैं डायग्राम बता देता हूँ, ये आपको डायग्राम दिख रहा होगा casting का। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको सबसे पहले दिख रहा होगा पोरिंग बेसिन, जहाँ से हम मेटल को पोर करते हैं उसको हम बोलते हैं पोरिंग बेसिन। और दिस जहाँ पे स्प्रू स्टार्ट होता है तो ये जो होल स्टार्ट होता है इसको हम बोलते हैं स्प्रू होल। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा, an opening in mould for pouring molten metal. जहाँ से हम मेटल को पोर करते हैं उसको हम बोलते हैं स्प्रू होल या फिर पोरिंग बेसिन। उसके बाद में स्प्रू होता है और उस स्प्रू के बाद में यहाँ पे रनर होता है और रनर के बाद में गेट और गेट के बाद में हमारा जो casting होता है वो होता है। और casting के बाद में यहाँ पे ऊपर राइजर लगा हुआ होता है। राइजर का काम क्या होता है कि जब मेटल सॉलिडिफाई होती है, यानी कि जब वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होती है तो श्रिंकेज होती है, यानी कि वो कॉन्ट्रैक्ट होती है, जिसकी वजह से एक्स्ट्रा मेटल की ज़रूरत होती है, तो वो राइजर प्रोवाइड करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, slick in the foundry shop is use to. तो सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए कि स्लिक होता क्या है। तो यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो दिया गया है ये एक फाउंड्री टूल है जिसका नाम है स्लिक। अब स्लिक का यूज़ क्या है, जो हमारा पैटर्न होता है, पैटर्न होता है सैंड का, तो सैंड का जो पैटर्न होता है उसके जो कॉर्नर में कभी-कभी क्या होता है कि ब्रेक हो जाता है या छोटी सी सैंड का टुकड़ा टूट जाता है, तो उसको वापस रिपेयर करने के लिए हम उस स्लिक को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, make and repair corner of mould, यानी ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a casting process. तो यहाँ पे देखिए, Curtis process, extrusion, semi centrifuge method या फिर स्लश प्रोसेस। तो जैसे ही आप ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पे हमारा आंसर बी करेक्ट हो जाएगा, एक्सट्रूजन प्रोसेस। एक्सट्रूजन एक अलग प्रकार का प्रोसेस है जो casting से पूरा ही डिफरेंट है, तो यहाँ पे आपको ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fluidity is greatly influenced by. सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फ्लूडिटी क्या होती है। जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि फ्लूडिटी यानी कि फ्लो, यानी कि capability of molten metal to fill the mould cavity. जो हमारा मोल्ड होता है उसकी कैविटी को फिल करने के लिए जो मेटल होता है उसकी फ्लूडिटी हाई होनी चाहिए, यानी कि मेटल जो है वो कितना ईजिली फ्लो हो रहा है उसको हम बोलते हैं फ्लूडिटी। फ्लूडिटी टेस्ट करने के लिए हम एक स्पाइरल टेस्ट करते हैं, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, कभी आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले तो। तो यहाँ पे पूछा गया है कि फ्लूडिटी जो है सबसे ज़्यादा किससे इफेक्ट होती है, तो ये सबसे ज़्यादा इफेक्ट इसका होता है टेम्परेचर का, यानी कि यदि टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो उसकी फ्लूडिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है वो डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन दिया गया melting temperature of molten metal, D दिया गया है pouring temperature of molten metal. तो मेल्टिंग टेम्परेचर, जैसे मान लो आपका सॉलिड मेटल है, ठीक है, इसका कोई टेम्परेचर होगा जहाँ पे ये क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, तो उसको हम बोलते हैं मेल्टिंग टेम्परेचर। लेकिन हमारा जो पोरिंग टेम्परेचर होता है वो इस जो मेल्टिंग टेम्परेचर है इससे कई गुना ज़्यादा होता है, गुना मतलब कई ज़्यादा होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए pouring temperature of molten metal यहाँ पे बेटर आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the hot chamber die casting method is use to cast. तो हॉट चैम्बर देखिए दो टाइप के casting होते हैं, एक होता है हॉट चैम्बर डाई casting और दूसरा होता है कोल्ड चैम्बर डाई casting. तो यहाँ पे जैसा नाम है उसका उल्टा है। हॉट चैम्बर जो है वो लो मेल्टिंग पॉइंट मटेरियल जो होते हैं उसके लिए यूज़ होता है। किसके लिए? Low melting point material. Low melting point material यहाँ पे आपको कौन सा दिख रहा है? Brass, brass and aluminium, aluminium, lead, tin और जिंक। जैसे ही आप लेड टिन पढ़ोगे तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ये जो लेड, टिन और जिंक है इनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो काफ़ी कम होता है। और दूसरा होता है cold chamber die casting. Cold chamber die casting, तो कोल्ड चैम्बर किसके लिए यूज़ होती है? तो कोल्ड चैम्बर एल्यूमिनियम, कॉपर और ब्रास, इनके लिए सबसे ज़्यादा यूज़ होती हैं। सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम के लिए यूज़ होती है कोल्ड चैम्बर डाई casting. ये चीज़ आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन दिया गया है ऑर्नामेंट आर कास्ट बाय. तो अभी मैंने एक आपको बताया था कि इन्वेस्टमेंट casting होती है और दूसरी होती है सलस casting. अब सलस casting में क्या होता है, यहाँ पे हमारा आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। सलस casting कैसी होती है तो यहाँ पे मैं आपको डायग्राम से बता देता हूँ। जैसे मान लो ये आपका पैटर्न है, इसके अंदर हम मेटल को पोर करेंगे तो मेटल इस पूरे अंदर फील हो जाएगा। जैसे ही फील होगा तो कुछ टाइम इंक्रीज होगा, टाइम यहाँ पे टी जो है टाइम लिखा हुआ है, तो जैसे टाइम इंक्रीज होगा तो ये धीरे धीरे बाहर से सॉलिडिफाई होगा। तो जैसे ही ये सॉलिडिफाई होना स्टार्ट होता है तो हमको जितनी थिकनेस रिक्वायर्ड होती है उस टाइम के हिसाब से उसको सॉलिडिफाई करते हैं और मेटल को कंप्लीट सॉलिडिफाई नहीं होने देते हैं। यानी इसका जो बीच का पोर्शन रहेगा वो लिक्विड रहेगा, तब हम इसको क्या करेंगे, इसका जो मेटल है वो बाहर निकाल लेंगे। तो जैसे ही हम मेटल का बाहर निकाल लेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, इसके कॉर्नर के अंदर मेटल सॉलिडिफाई हो जाएगा और ये जैसा पैटर्न का शेप होगा वैसा हमको ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ये जो है इसका कॉर्नर से फिर अंदर से हम फिनिशिंग कर लेंगे। तो ऑर्नामेंट किससे बनते हैं, सलस casting. तो यहाँ पे आपको समझ में आया होगा कि सलस casting क्या होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, facing sand used in foundry work comprises of alumina, silica, clay, silica and clay, silica and alumina या फिर क्ले और एल्यूमिना। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फेसिंग सैंड क्या होती है। जो सैंड होती हैं दो टाइप की होती हैं, एक होती है फेसिंग सैंड और दूसरी होती है बैकिंग सैंड। जैसे मान लो मैं आपको पैटर्न बना के बता देता हूँ। जैसे मान लो ये आपका पैटर्न है, ठीक है, ये जो यहाँ पे मेटल पोर करेंगे तो इसका जो कॉन्टेक्ट में आएगी हमारे मेटल के कॉन्टेक्ट में, इसको हम बोलते हैं फेसिंग सैंड। क्या बोलते हैं हम इसको? Facing sand.
फेसिंग सैंड है। और जो इसके पीछे होती हैं उसको हम बोलते हैं बैकिंग सैंड। बैकिंग सैंड क्या है, सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए होती हैं और स्ट्रेंथ इंक्रीज करने के लिए होती हैं। तो इसकी प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए, फेसिंग सैंड जो है इसकी जो साइज़ है वो छोटी होनी चाहिए ताकि सरफेस फिनिश बेटर मिले, और स्ट्रेंथ हाई होनी चाहिए ताकि इसको पेनेट्रेट करके मेटल इसके अंदर ना जाए, यानी कि उसकी स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये किसका बना होता है, तो ये सिलिका और क्ले का बनता है, यानी ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। तो facing sand is use to foundry work is made up of silica and clay, तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। Match plate pattern is used in, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि मैच प्लेट होती क्या है। यहाँ पे देखिए आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो प्लेट है बीच में ये आपकी होती है मैच प्लेट। अब इसको हम यूज़ क्यों करते हैं, हमको मान लो एक ही टाइप का ऑब्जेक्ट जो है, जैसे मान लो ये आपका कोई पैटर्न है, यानी कि ऑब्जेक्ट ऐसा बनाना है, तो सिमिलरली हमको ऐसा बनाना है, यानी कि यदि साइज़ थोड़ी ज़्यादा हो तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर हमको बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट एक साथ बनाने हों तब हम यूज़ कर सकते हैं मैच प्लेट का, यानी कि इसको हम बीच में लगा देंगे और दोनों साइड हमारा ऑब्जेक्ट जो है लिक्विड जो है सॉलिडिफाई हो जाएगा और पैटर्न बन जाएगा। तो ऐसा हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, मशीन मोल्डिंग के अंदर, यानी हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, which of the following is not a casting defect, hot tear, blow hole, scab या फिर डी कार्बोराइजेशन। तो जैसे ही आप ऑप्शन डी पढ़ोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आप डी टिक कर दोगे। हॉट टीयर हमने डिस्कस किया था, ब्लो होल स्केप क्या होता है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा ब्लो होल, तो यदि हमारे मेटल के अंदर पोरोसिटी इंक्रीज हो जाती है, पोरोसिटी, ये पोरोसिटी क्या होती है, यदि हम मेटल को जैसे ही पोर करते हैं, यानी कि लिक्विड में मेटल होती है, तो इसके साथ में यदि एयर जो है ट्रैप हो जाती है तो इसकी वजह से ब्लो होल बन जाते हैं, यानी उसके अंदर एयर के बबल्स बन जाते हैं। दूसरा होता है स्केप। ये स्केप किसकी वजह से बनता है, स्केप जैसे ही मान लो आपके मेटल के अंदर जो पैटर्न का सैंड होता है वो यदि चला जाता है बीच में तो ऐसा स्केप बन जाता है, या फिर कोई इम्प्योरिटी हो जैसे वुड फ्लोर है तो इम्प्योरिटी की वजह से स्केप बन जाता है। तो ये भी एक casting डिफेक्ट है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि कौन कौन से हॉट टीयर, स्केप और ब्लो होल जो है casting डिफेक्ट है, क्योंकि एग्जाम में सिंपली यही पूछा जाता है कि कौन सा casting डिफेक्ट है। और यदि आपको यहाँ पे तो सिंपल का डीकार्बोराइजेशन दे दिया, यदि आपको कोई आपका जैसे अलग जो प्रोसेस होते हैं वहाँ पे डिफेक्ट का नाम लिख देंगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए आपको याद रखना है कि casting डिफेक्ट कौन कौन से हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the chief advantage of die casting is. ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, यानी कि जैसे मान लो आपका 2020 का पेपर होगा, वहाँ पे अलग अलग टाइप के अलग अलग टाइम में एग्जाम होगा, यानी कि बहुत ज़्यादा सेट बनेंगे, तो एक क्वेश्चन यहाँ पे इसका पूछ लेंगे क्योंकि ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो जो डाई casting का सबसे बेस्ट एडवांटेज है वो है हाई production रेट, तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, high production rate are possible.
अगला क्वेश्चन देखते हैं, for moulding, for mounting several pattern at a time which of the following type of pattern is used. तो यदि हमको बहुत ज़्यादा पैटर्न जो है एक साथ माउंट करने हैं तो हम उसको कौन सा पैटर्न यूज़ करेंगे? तो अभी हमने देखा था मैच प्लेट पैटर्न, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। जो स्वीप पैटर्न होता है इसको हम कहाँ पे यूज़ करते हैं? यदि हमको three dimensional, three dimensional object बनाना है तो हम स्वीप पैटर्न करते हैं। और लूज पीस पैटर्न वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे इंट्रीकेट शेप होगा, इंट्रीकेट शेप बनानी हो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, casting process is preferred for the part having a few detail, many detail, no detail या फिर नॉन सिमेट्रिकल शेप के लिए हम यूज़ करते हैं। तो casting प्रोसेस जो है, यदि हमारे पास किसी भी ऑब्जेक्ट बनाने के लिए उसकी काफ़ी डिटेल पता हो तभी हम उसको यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा हम casting के जो प्रोसेस है वो डिफरेंट डिफरेंट के प्रोसेस होते हैं और हर मटेरियल के हम अलग प्रोसेस यूज़ करते हैं। जैसे उसकी साइज़ के हिसाब से उसका शेप कैसा चाहिए, कितना जो ऑब्जेक्ट है वो कॉम्प्लेक्स है और जो मेटल है वो यूज़ कर रहे हैं उसकी प्रॉपर्टी क्या है, यानी इतनी अपन को जानकारी पता हो तभी हम casting प्रोसेस यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the main advantage of shell moulding is that. तो सेल मोल्डिंग का सबसे ब-, जो बेस्ट प्रॉपर्टी है वो क्या है? Thin section can be easily obtain. तो थिन सेक्शन जो है वो हम इजीली बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, strength and permeability is served sand are related to grain size, clay content, hardness और मॉइस्चर कंटेंट। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो ए भी हो सकता है और डी भी हो सकता है, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है वो डी हो जाएगा, क्योंकि जो स्ट्रेंथ होती है, स्ट्रेंथ क्या होती है, जैसे मान लो जो हमारी सैंड है उसकी स्ट्रेंथ हाई होनी चाहिए ताकि जो हम साइज बना रहे हैं उसकी शेप मेंटेन रहे। और दूसरा है कि परमेबिलिटी है, परमेबिलिटी भी ग्रेन साइज पे डिपेंड करती है। परमेबिलिटी क्या होती है? Permeability ability of sand to allow the gases escape out, यानी कि यदि हमारा जो सैंड है, जैसे मान लो उसके अंदर उसकी साइज जो है क्रॉस ग्रेन है, तो उसके बीच में से हवा इजीली निकल जाएगी। और यदि छोटी छोटी सैंड है, ठीक है, यानी कि फाइन ग्रेन है, तो उसके अंदर परमेबिलिटी कम होगी। तो ग्रेन साइज पे भी डिपेंड कर रहा है। और दूसरा है मॉइस्चर कंटेंट, तो मॉइस्चर कंटेंट पे स्ट्रेंथ भी डिपेंड करती है और परमेबिलिटी भी डिपेंड करती है। जैसे मॉइस्चर उसके अंदर मान लो सबसे पहले मॉइस्चर है ही नहीं, ड्राई है, ड्राई है तो उसकी स्ट्रेंथ नहीं होगी। जैसे जैसे हम मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज करेंगे उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होती जाएगी, लेकिन मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो उसकी स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि वो मेटल जो आपका सैंड है वो लिक्विड जैसा बन जाएगा ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट होने से। इसलिए एक लिमिट तक उस मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए। दूसरा है परमेबिलिटी, तो पहले ड्राई सैंड होगी तो उसके अंदर से ईजिली गैसेस बाहर निकल जाएगी। जैसे ही हम मॉइस्चर कंटेंट ऐड करेंगे तो उसकी जो परमेबिलिटी है वो डिक्रीज होगी, और जैसे ही हम मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर देंगे तब परमेबिलिटी वापस इंक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पे जो मेन फैक्टर है वो मॉइस्चर कंटेंट है, क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट उसके अंदर ज़रूरी है उसकी स्ट्रेंथ के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, graphite mould are generally used for the continuous casting method because. तो कंटिन्यूस casting के अंदर यदि हमको लॉन्ग रोड बनानी है, लॉन्ग रोड या फिर पाइप बनाने हैं, तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं कंटिन्यूस casting. तो कंटिन्यूस casting किसी ऑब्जेक्ट से वहाँ से मेटल निकलेगा तो वहाँ पे लुब्रिकेशन की ज़रूरी ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूस प्रोसेस है इसलिए लुब्रिकेशन की ज़रूरत होती है। तो जो हमारा ग्रेफाइट होता है उसकी प्रॉपर्टी होती है सेल्फ लुब्रिकेटिंग, यानी ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, इसलिए हम यूज़ करते हैं ग्रेफाइट को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, a sand casting mould assembly is shown in the given figure, the element mark A and B are respectively. तो यहाँ पे आपको दिया गया है डायग्राम में और पूछा गया है कि ए क्या है और बी क्या है। जैसे आप इसको नॉर्मली देखोगे तो आपको दोनों सेम लगेंगे, लेकिन आप यदि कंसेप्ट आपके क्लियर हैं तो जैसे आप देखोगे तो आपका आंसर आ जाना चाहिए। यहाँ पे डिफरेंस क्या है, यहाँ पे यदि आप ए को देखोगे तो ये आपकी इसकी शेप जो है वो टेपर्ड शेप है। कैसी है? टेपर्ड। और यदि बी को देखोगे तो वो तो एकदम सीधा दिया गया है। तो जो टेपर्ड शेप होती है वो होती है आपके स्प्रू की। तो यहाँ पे जो ए है वो स्प्रू हो जाएगा और बी जो है वो राइजर हो जाएगा, यानी ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। स्प्रू को हम टेपर्ड क्यों बनाते हैं, ये भी आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा। तो यदि हम इसको ऐसे बना देते हैं, जैसे ये राइजर बना हुआ है, ऐसी शेप बना देंगे तो क्या होगा, इसके अंदर एयर ट्रैप्ड हो जाती है और यदि एयर ट्रैप्ड हो जाएगी तो पोरोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। और हमने देखा होगा ब्लो होल डिफेक्ट, जो casting डिफेक्ट देखा होगा, तो यदि एयर एंट्रप्ट हो जाती हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा casting डिफेक्ट हो जाते हैं, उसकी स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है। इसलिए हम उसको टेपर्ड शेप में रखते हैं ताकि एयर एंट्रप्ट ना हो और फ्लो भी ईजिली हो। और जो राइजर होता है, राइजर मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब हमारा मेटल जो है सॉलिडिफाई होता है तो वहाँ पे वो श्रिंक होता है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसकी वजह से एक्स्ट्रा मेटल को प्रोवाइड करने के लिए हम राइजर का यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और उन दोस्तों को शेयर करें जो SSC JE exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं। और चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।